Assalamu alaikum, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही प्यारी सी Hijab Inner Cap. मुझे कमेंट आया था कि आप जो है कॉटन के फैब्रिक में Hijab cap बनाना सिखाएं, तो इसलिए मैंने आज जो ये कैप बनाई है वो कॉटन के फैब्रिक में बनाई है। और ये जो कैप है वो रेडीमेड भी इस तरीके से आती है, लेकिन वो स्ट्रेचेबल फैब्रिक में रहती है, नेट में रहती है। लेकिन हर किसी की मशीन पे नेट फैब्रिक पे जो है वो सिलाई नहीं होती है, या हर किसी के पास लाइक्रा फैब्रिक नहीं होता है। लेकिन कॉटन ऐसा फैब्रिक है जो कि हर किसी के पास कहीं ना कहीं से वो मिल ही जाता है। तो इस तरीके से जो है आप बना सकते हैं घर पर ही और इसे यूज़ कर सकते हैं। तो इस Hijab cap को मैं बहुत ही आसान तरीके से आपको बनाना सिखाऊंगी। अगर आप मेरा मेजरमेंट फॉलो करेंगे तो आपकी जो Hijab cap है वो मैं गारंटी देती हूँ कि एकदम सही बनेगी, ज़रा भी जो है इसके अंदर खिंचाव या फिर टाइट नहीं होगी। ये बिल्कुल मीडियम साइज़ की है जो कि हर गर्ल या लेडीज़ को फिट हो जाएगा आराम से। तो आप जो है इस तरीके से बनाएंगे जैसा मैं आपको सिखाऊंगी तो आपकी जो Hijab cap है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी बन के रेडी होगी। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें। ज़्यादातर लोग वीडियोज़ तो देखते हैं, लाइक भी करते हैं, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं। तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें, आपको मेरे चैनल पे इसी तरीके की वीडियोज़ मिलते रहेंगी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे ये देखिए जो मैंने Hijab cap इसे पहनाया है, इसकी वीडियो भी मेरे चैनल पे अपलोड है। और ये ट्विस्टेड Hijab cap है जो कि मैंने लेफ्ट ओवर फैब्रिक से बनाया है। अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो आपको डिस्क्रिप्शन में जो है इसकी लिंक मिल जाएगी, तो आप देख सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको जो है वो कैप का मेजरमेंट लेना सिखाऊंगी कि किस तरीके से आपको मेजरमेंट लेना है। इस कैप के लिए आपको बस दो मेजरमेंट की ज़रूरत है। तो सबसे पहले हमें लंबाई की ज़रूरत है, तो उसके लिए हम यहाँ से कान के पीछे से इस तरीके से मेजर टिप को रखेंगे और दूसरे कान के पीछे से यहाँ तक ले जाएंगे और जो बीच का गैप रहेगा वहाँ पे हम थोड़ा सा छोड़ देंगे। तो कान के पीछे से आपको दो से ढाई इंच तक रखना है। देखिए इस तरीके से, जैसे आपकी साइज़ है उस हिसाब से आप ले सकते हैं। तो यहाँ पे इस तरीके से मेजर करने के बाद 18 इंच आ रहा है, लेकिन हम कॉटन के फैब्रिक में बनाएंगे तो हमें यहाँ पे एक इंच एक्स्ट्रा लेना होगा, यानी जो भी आपका नाप है उसमें आपको एक इंच एक्स्ट्रा लेना है, क्योंकि हम यहाँ पे सिलाई करेंगे साइड में जिसमें फैब्रिक चला जाता है। उसके बाद में इसकी चौड़ाई लेंगे जो कि फोरहेड से लेके आपको यहाँ पे आधे सर तक आपको लेना रहता है, जहाँ पे आप जूड़ा बांधते हैं। ये देखिए यहाँ तक आपको लेना है जो कि एट इंच आ रहा है। तो इसके अंदर भी हम एक इंच एक्स्ट्रा ऐड करेंगे, यानी नाइन इंच तक हमें यहाँ पे लेना होगा। हमारा वो एक इंच भी सिलाई में चला जाएगा। तो इस तरीके से देखिए मैंने दो मेजरमेंट ले लिया है। अब यहाँ पे मैंने फैब्रिक लिया है। अक्सर हम पैंट वगैरह कटिंग करते हैं, कुर्ती कटिंग करते हैं, तो उसमें साइड से कपड़ा बच जाता है, तो उसी फैब्रिक का हम आज यूज़ करने वाले हैं। तो ये जो फैब्रिक है वो कॉटन सेंटून का है। इससे जो है अक्सर प्लाजो वगैरह बनाते हैं। अगर हम सूट ख़रीदते हैं तो उसके साथ ये फैब्रिक आता है, हल्का सा शाइन इसमें होता है।
आप कोई भी फैब्रिक ले सकते हैं और साथ में यहाँ पे हमें इलास्टिक थ्रेड की ज़रूरत पड़ेगी। ये थ्रेड बहुत ज़्यादा सस्ता होता है, आप ले सकते हैं आराम से धागे की दुकान पर से। ये देखिए, अगर आप स्ट्रेचेबल फैब्रिक यूज़ करते हैं तो इसमें आपको फैब्रिक जो है थोड़ा सा कम यूज़ करना पड़ता है, क्योंकि इस तरीके का फैब्रिक यूज़ करने से आपकी जो कैप है वो स्ट्रेच होती है, बढ़ जाती है। तो इसके लिए यहाँ पे मेजरमेंट के हिसाब से कम फैब्रिक लेते हैं, लेकिन यहाँ पे स्ट्रेच बिल्कुल नहीं होगा। तो इसलिए आपको ध्यान रखना है कि अगर आप ऐसा कोई फैब्रिक यूज़ कर रहे हैं तो आपकी कैप का जो साइज़ है थोड़ा सा आपको बड़ा रखना होता है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम इसकी कटिंग करेंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे देखिए फैब्रिक को इस तरह रखा है। मैंने यहाँ पे डबल फैब्रिक किया है, लेकिन दोनों बराबर नहीं है। एक फैब्रिक मैंने एक इंच एक्स्ट्रा ऊपर की तरफ निकाल के रखा है, ये देखिए। नीचे वाला फैब्रिक मैंने एक इंच एक्स्ट्रा रखा है और दूसरा जो है इसके ऊपर से रख दिया है। अब हम इसकी लंबाई लेंगे, जो कि हमने मेजर की थी 18 इंच, और एक इंच हम इसमें ऐड करेंगे तो ये 19 इंच हो जाएगा। तो इस तरीके से हम लंबाई 19 इंच तक रखेंगे और यहाँ पे हम मार्क कर देंगे। अगर आप स्ट्रेचेबल फैब्रिक ले रहे हैं तो आप जितना आपने मेजर किया आपको उतना ही रखना है। उसके बाद चौड़ाई लेंगे, तो चौड़ाई हम नीचे से ही देखिए यहाँ से रख रहे हैं, जो हमने एक इंच ऊपर एक्स्ट्रा निकाला था वहाँ हमने छोड़ दिया है। तो यहाँ पे हम 9 इंच पे मार्क करेंगे। तो ये देखिए 8 इंच था हमारा, हमने एक इंच एक्स्ट्रा लिया, लेकिन अगर आप ऊपर वाले फैब्रिक से मार्क करेंगे तो आपका 10 इंच तक आ जाएगा। तो यहाँ पे बस आपको इतना ही मार्किंग करनी है, लंबाई चौड़ाई के हिसाब से फैब्रिक को कट कर देना है। तो हमने यहाँ पे एक साथ में दो फैब्रिक को कट कर लेना है। दोनों फैब्रिक हमारा कट हो चुका है। इसके अंदर आपने देखा है कि एक फैब्रिक हमारा एक इंच एक्स्ट्रा चौड़ाई में है, तो उसे हम सबसे पहला साइड में रख देंगे। इस तरीके से आपको जो है वो डबल फोल्ड करना है फैब्रिक को। यहाँ पे देखिए मैंने दोनों फैब्रिक को इस तरीके से डबल फोल्ड कर लिया है। तो वो फैब्रिक जिसके अंदर हमने एक इंच एक्स्ट्रा रखा था उसको हमने साइड में कर दिया है और ये फैब्रिक जो है हमने मेजरमेंट के हिसाब से कट किया है। अब इसमें जो खुला वाला हिस्सा है वहाँ से हमें तीन इंच पे मार्किंग करनी है इस तरीके से, और इतना करने के बाद इसे हम हल्की सी गोलाई दे देंगे। बस यहाँ पे ज़्यादा कुछ नहीं है इसमें कटिंग में। इस गोलाई को हम यहाँ से कट करके अलग कर देंगे। ये देखिए मैंने इसे कट कर दिया है और इसी के साथ में हम यहाँ पे सेंटर पॉइंट इसका मार्क कर लेंगे, क्योंकि यहाँ से हमें कैप वाला हिस्सा जो है वो जॉइंट करना है बाद में। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से इसमें कटिंग हो गई है। अब इसमें हमें जो है वो सिलाई लगानी है। तो जो स्ट्रेट वाला हिस्सा है बिल्कुल सीधा, वहाँ पे डबल फोल्ड करना है और एक सिलाई लगा देनी है इसके ऊपर। तो ये हिस्सा जो हम फोल्ड करके सिलाई कर रहे हैं ये हमारे फोरहेड पे आता है। तो ये देखिए इस तरीके से हमने इसे सिल दिया है। अब इसका जो पीछे वाला हिस्सा रहेगा जिसके अंदर हमें इलास्टिक थ्रेड यूज़ करना है, अब हम उसकी कटिंग करेंगे सबसे पहले। तो इसे इस तरीके से हम पहले साइड में रख देते हैं। अब दोबारा से हम इस फैब्रिक को लेंगे जो हमने कट किया था। इसे भी आपको जो है इसी तरीके से डबल फोल्ड करके रखना होगा कटिंग के लिए। तो इसे सबसे पहले हम यहाँ पे डबल करेंगे।
उसके बाद इसमें मार्किंग करनी होगी। ये देखिए इसका खुला वाला हिस्सा है और यहाँ पे इसका बंद वाला हिस्सा है। तो जो बंद वाला हिस्सा है यहाँ पे आपको फोर इंच पे मार्क करना है। तो फोर इंच देखिए मैंने मार्क कर दिया है। उसके बाद में यहाँ पे क्रॉस में तीन इंच मार्क करेंगे और यहाँ पे हम हल्की सी गोलाई दे देंगे इस तरीके से। और इतना करने के बाद में इसकी कटिंग करेंगे। तो देखिए इसकी कटिंग भी हो चुकी है। अब इसके अंदर हमें मार्किंग करनी होगी जहाँ पे हमें इलास्टिक थ्रेड से सिलाई लगानी है। ये देखिए थ्रेड मैंने लिया है। तो सबसे पहले हम फैब्रिक पे निशान लगा देंगे और निशान आपको जो है वो सीधी तरफ ही लगानी होगी क्योंकि जो हमारी इलास्टिक है वो नीचे की तरफ आएगी। अब यहाँ पे हमें दो इंच पे मार्क करना है। तो इस तरह दो दो इंच पे हम निशान लगा देंगे और बाद में इसे हमें बिल्कुल सीधा कर लेना है क्योंकि इसी के ऊपर हम सिलाई लगाएंगे। तो एक निशान मैंने यहाँ पे लगाया है। सेम इसी तरीके से दो दो इंच पे हमें मार्किंग करनी है। ये देखिए जितना हमने निशान लगाया वहाँ से हम दोबारा से दो दो इंच पे इस तरह मार्क करेंगे और जितना हमारा फैब्रिक है उस हिसाब से हम यहाँ पे लाइन बना देंगे। तो हमने देखिए यहाँ पे सारी लाइन को ड्रॉ कर दिया है। तो चार लाइन हमारे यहाँ पे बनी है, तो उसी पे हमें सिलाई लगानी है। तो हमारे यहाँ पे चार लाइन बनी है। अगर आप करीब करीब करना चाहते हैं तो आपकी जो लाइनिंग है वो और ज़्यादा बन सकती है। सबसे पहले हमें इस थ्रेड को फिरकी में भरना है। इस तरीके से हम हाथ से ही भरेंगे, बिल्कुल खींचना नहीं है, हल्के हाथ से इसे बस इस तरीके से भर देना है। उसके बाद में हमें बॉबिन में इसे डालना है। ये देखिए मैंने इसे भर दिया है। बहुत ज़्यादा की ज़रूरत नहीं है, बस थोड़े में ही ये हो जाता है। और बॉबिन में इसे डालेंगे और इसे हमें लूज़ करना होगा। तो बॉबिन में जो स्क्रू होता है छोटा वाला, उसे हमें हल्का सा लूज़ करना होता है क्योंकि इलास्टिक थोड़ी सी मोटी रहती है तो यहाँ से नहीं निकलेगी, इसलिए हल्का सा मैंने यहाँ पे लूज़ किया है। अब ये आराम से यहाँ से निकल जाएगी, बस इतना ही इसमें करना है। तो इस तरीके से आपको बॉबिन में इलास्टिक को भर देना है। और यहाँ पे धागा जो ऊपर वाला है वो सेम कपड़े के कलर का होना चाहिए। तो इस तरीके से हमने देखिए इसे ऊपर ले लिया है। अब हम सिलाई लगाएंगे। तो जो हमने निशान लगाया था उसी के ऊपर से हमें मशीन को इस तरह चलाना है। थोड़ा सा स्लो ही हम चलाएंगे, एकदम फास्ट में नहीं चलाएंगे और बिल्कुल भी खींचना नहीं है। ये देखिए अपने आप जो है वो सिलाई इसके ऊपर हो जाती है। एक सिलाई देखिए मैंने यहाँ पे कर दी है। ये देखिए कुछ इस तरीके से। तो इलास्टिक जो है वो आपकी पीछे की तरफ आ जाएगी और जो लाइन हमने ड्रॉ किया था वो बाहर की तरफ है, यानी सीधी तरफ है। तो दूसरी लाइन भी मैं आपको इस तरह सिलाई लगा के दिखा रही हूँ। तो वीडियो को जो है वो आप लोग लाइक ज़रूर कर दीजिए और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो ज़रूर कर लीजिए। तो ये देखिए मैंने इसके ऊपर दूसरी सिलाई भी लगा दी है। इसे मैं पास से आपको दिखाती हूँ। ये देखिए ये लाइन जो हमारी ये बिल्कुल सीधी आई है क्योंकि हमने यहाँ पे मेजर करके निशान लगाया था, तो इसलिए ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी दिखाई दे रही है। तो सेम इसी तरीके से सारी लाइन को हम इसके ऊपर बना देंगे।
तो यहाँ पे मैंने सारी लाइन के ऊपर सिलाई लगा दी है और हमारा जो ये कैप के पीछे वाला हिस्सा है वो बिल्कुल रेडी है। ये देखिए कुछ इस तरीके से ये दिखाई दे रहा है। अभी आपको समझ में नहीं आएगा, जब इसे हम लगा देंगे तो ये बहुत ही सही इसके अंदर परफेक्ट बैठेगा। तो ये देखिए कैसे आपको लगाना है, मैं आपको बताऊंगी। ये चार लाइन हमने जो इसके ऊपर बनाई थी, इसके ऊपर हमने सिलाई लगाई है और ये बहुत ज़्यादा स्ट्रेच होता है इलास्टिक लगाने की वजह से। इसका सेंटर पॉइंट हम यहाँ पे मार्क करेंगे। ये जो गोलाई वाला हिस्सा था यहीं से हमें मार्किंग करनी है। तो यहाँ पे मैंने गोलाई वाले हिस्से का सेंटर निकाला है, यहीं से हम जॉइंट करेंगे। और हमारी जो कैप है ये देखिए दोनों का हमने यहाँ पे सीधा हिस्सा रखा है, कैप को भी और ये इलास्टिक वाला। ये देखिए बिल्कुल इस तरीके से आपको सीधा करके रखना है और जब हम इसे यहाँ पे जॉइंट करेंगे तो इसे यहाँ पे पलट लेंगे, यानी अब इसे हमने उल्टा कर दिया है। और सेंटर को सेंटर से मिलाते हुए यहाँ पे पिन लगा देंगे। और देखिए इस तरीके से घुमाते हुए आपको इसके अंदर सिलाई लगानी है। और जब हम लास्ट में पहुँचेंगे तो हमारा जो फैब्रिक है वो अपने आप एक इंच तक बाहर की तरफ निकल जाएगा। जो कि हमने कटिंग के वक्त एक्स्ट्रा लिया था एक इंच, वो अपने आप देखिए यहाँ पे बाहर एक्स्ट्रा रहेगा, जिसमें हम बाद में इलास्टिक लगाएंगे। ये पीछे वाला हिस्सा रहेगा कैप का। तो यहाँ पे इसे पिन अप कर देंगे, उसके बाद में हम इसमें सिलाई लगाएंगे। तो इसे देखिए इस तरह गोल घुमाते हुए सबसे पहले हम पिन लगा देंगे, उसके बाद में सिलाई लगाएंगे। और जब हम इसके अंदर सिलाई लगाएंगे तो हमें फैब्रिक को ज़रा भी नहीं खींचना है, जैसा है फैब्रिक बिल्कुल उसको वैसा ही रखना है। ये देखिए यहाँ पे एक्स्ट्रा आप देख रहे हैं, अगर हम खींचेंगे तो हमारी जो कैप है वो सही से सिलाई नहीं होगी। तो ये देखिए अब हमें यहाँ पे इलास्टिक थ्रेड को निकाल देना है और इस हिस्से को टाइट कर देना जो हमने स्क्रू को लूज़ किया था। अब यहाँ पे हमें धागे को डाल देना है इसके अंदर और जैसा मैंने यहाँ पे जॉइंट किया है पिन से, उसी तरीके से उसके ऊपर हम सिलाई लगाते चले जाएंगे। तो सबसे पहले एक तरफ आपको इस तरह सिलाई लगा देनी है, सेंटर से हमने स्टार्ट किया है। अब दोबारा से हम यहाँ पे सिलाई लगाएंगे दूसरी तरफ, यानी यहाँ पे हमें सेंटर से दोबारा से स्टार्ट करना है और इस तरफ भी हम इसे जॉइंट कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए फैब्रिक को बिल्कुल उसी तरीके से रखना है जैसा है, उसे खींचना नहीं है बिल्कुल भी, क्योंकि इलास्टिक अगर आप खींचेंगे तो ये बढ़ जाएगा। तो हमने देखिए इसे यहाँ पे अटैच किया है। उसके बाद में यहाँ पे गोल वाले हिस्से पे हल्का हल्का कट लगा देंगे और यहाँ पे इसे टर्न करेंगे। तो ये देखिए ये हिस्सा हमारा कुछ इस तरीके से ये दिखाई दे रही है। ये देखिए हमने इसे जॉइंट कर दिया इसके साथ में। तो यहाँ तक कि हमारी जो कैप है वो बनके रेडी है, लेकिन अभी हमें जो है लास्ट वाले हिस्से में सिलाई लगा के इसके अंदर इलास्टिक डालनी है। तो इसे जो हमने यहाँ पे एक्स्ट्रा रखा है इस तरह हम फोल्ड करेंगे और एक सिलाई लगा देंगे। और साइड से हमने खुला रखा है क्योंकि इसके अंदर हम बाद में इलास्टिक को डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा चौड़ाई में ही फोल्ड किया है क्योंकि मुझे इसके अंदर थोड़ी सी चौड़ी इलास्टिक डालनी है।
उसके बाद में दो स्ट्रिप हम कट करेंगे, जिसकी लंबाई मैंने यहाँ पे थर्टीन इंच रखी है और चौड़ाई मैंने यहाँ पे सवा इंच तक रखी है। तो यहाँ पे आप जो है स्ट्रिप की चौड़ाई अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसे बस डबल फोल्ड करना है इस तरीके से और इसके ऊपर सिलाई लगानी है। तो इस तरीके से फोल्ड करके हम दो स्ट्रिप को रेडी कर देंगे, जो कि हमारी कैप में टाई करने के लिए यूज़ होगा। ये दोनों स्ट्रिप देखिए मैंने यहाँ पे रेडी कर दिया है। अब हमें इलास्टिक लेनी है तो आप यहाँ पे पतली वाली भी ले सकते हैं या फिर चौड़ी वाली भी ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे फैब्रिक को जो है थोड़ा सा चौड़ा फोल्ड किया है, मेरी इलास्टिक के हिसाब से इतना बराबर है। तो हम क्या करेंगे, अब इलास्टिक को इसके अंदर डालेंगे, लेकिन उससे पहले हम यहाँ पे मेजर कर लेते हैं। तो साढ़े तीन इंच के करीब मैं यहाँ पे इलास्टिक को कट कर दूँगी। आप चाहें तो डायरेक्ट निशान लगा के इसके अंदर डाल के फिर कट कर सकते हैं। तो ये देखिए मैंने इलास्टिक को कट कर दिया है। अब यहाँ पे हम पिन लगाएंगे, तो सेफ्टी पिन की मदद से हम इलास्टिक को अंदर की तरफ डाल देंगे। ये हिस्सा जो मैंने खुला रखा था साइड का, दोनों हिस्सा ही हमने खुला रखा है कैप में। तो इस तरीके से हम यहाँ पे पिन को डालेंगे और इलास्टिक हमारी अंदर चली जाएगी। और बाद में हमें यहाँ पे सिलाई लगानी है, तो साथ में हम अपनी जो ये स्ट्रिप है वो भी इसके अंदर डाल देंगे और इसे भी अटैच कर देंगे इसके अंदर डबल सिलाई लगा के। तो एक तरफ की सिलाई मैंने यहाँ पे लगा दी है, साथ में स्ट्रिप को भी मैंने जॉइंट कर दिया है। ये देखिए, अब दूसरे हिस्से पर हम यहाँ पे बाहर की तरफ पिन को निकालेंगे और बिल्कुल कॉर्नर पे हम यहाँ पे इलास्टिक को पकड़ेंगे। ये देखिए इस तरीके से आपको खींचना है, पिन को बाहर निकालना है और बस इसे पकड़ के रखना है, नहीं तो फिर इलास्टिक अंदर चली जाएगी। उसके बाद में यहाँ पे हम दोबारा से अपनी जो स्ट्रिप है वो डाल देंगे। ये देखिए इसे इस तरह रखेंगे खोल कर ही और इसके अंदर ही हम स्ट्रिप को डालेंगे। देखिए यहाँ पे, तो यहाँ पे डालते हुए इसके ऊपर हम डबल सिलाई लगा के इसे अटैच कर देंगे। तो ये देखिए हमारी इलास्टिक इसे बराबर कर देंगे इस तरीके से और ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी दिखाई दे रही है। बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमने इस कैप को बना के रेडी किया है। तो ये जो हमारी कैप है ये आप आराम से जो है वो घर पे बना सकते हैं। इस तरीके की कैप आपके पास जो है वो फैब्रिक बचा रहता है या फिर अगर नहीं है तो आप किसी पुराने फैब्रिक से भी बना के इस तरह की कैप को रेडी कर सकते हैं। और ये जो कैप होती है वो बहुत ज़्यादा अच्छी दिखाई भी देती है और कंफर्टेबल भी रहती है। ये देखिए हमने जो ये यहाँ पे स्ट्रिप लगाई है ये टाई करने के लिए यूज़ होगी और कैप बनने के बाद में कुछ इस तरीके से ये दिख रही है। आप इसका साइज़ देख सकते हैं, अच्छी खासी बड़ी साइज़ है इसकी। ये जो मैंने मेजरमेंट बताया है ये छोटी साइज़ नहीं बल्कि बड़ी है। ये देखिए डमी को पहना के मैं आपको बता रही हूँ कितनी लूज़ पड़ रही है डमी के ऊपर, क्योंकि ये हमारे सर के हिसाब से बिल्कुल सही है। डमी के सर पे जो है वो बाल नहीं है तो इस वजह से ये देखिए एकदम स्लिप हो रही है। तो इसके अंदर जो है वो जुड़ा रहेगा। तो इसके लिए मैं यहाँ पे अलग से फैब्रिक को डाल रही हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए कि जुड़ा होने के बाद में इस कैप में इसका लुक जो है वो कैसा आता है पहनने के बाद में। तो इसे देखिए इस तरीके से टाई करना है और अब आप देख सकते हैं इस कैप को। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही होगी। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
अब मैं आपको दोबारा से इसका मेजरमेंट बता देती हूँ। ये देखिए हमने जो कैप को रेडी किया है, हमारी रेडी कैप जो है वो एट इंच पे है इसकी चौड़ाई, जैसा कि हमने मेजर किया था। इसकी लंबाई भी हम देख लेते हैं। यहाँ पे हमारी जो सिलाई है वो एटीन इंच पे आई है, क्योंकि हमने देखिए एक इंच एक्स्ट्रा लिया था, तो इसलिए हमारा जो मेजरमेंट है वो बिल्कुल परफेक्ट बन के रेडी हुआ है। अगर आपने जो सेम मेजरमेंट लिया वो यूज़ करते और एक एक इंच एक्स्ट्रा नहीं रखते तो आपकी जो कैप है वो टाइट बन जाती। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।